तो आज शुरू करते हैं पिना किसी बक्षोदी के लिए हो रहा है ये 500 रुपे पेट्रल खरीदे के लिए तैयार है तो आप भी देश बक्षी जाहिए बिल्कुल मैं बाबा रामदेव को घसीट कर लेके जाना चाहते हैं बाबा रामदेवी है जो पूरे देश को 35 रुपे तीस रुपे पेट्रोल दे सकता है भाई या बताओ कि आपको 75-80 रुपे का पैट्रोल चाहिए कि 35 रुपे का तो आपको जो 35 रुपे का पैट्रोल दिलाएगा उसको वोट दोगे या 75-80 दिलाने वाले को अच्छा आपको आज गैस सिलेंडर सबसीडी के बावजूद सबसीडी के बिना जो है 12 रुपे का मिलता है यदि आपको गैस का सिलेंडर 300-400 रुपे का मिले उसको वोट करोगे या 12 रुपे के देने वालों को और अब बाबा राम देओ को अगर ये सवाल पूछा जाए तो कहेगा देश इतके लिए तो जरूरी है भाईया थोड़ा तो योगदान देना पड़ता है ठीक है मद्यम वर्ग के लोगों को और भी कुछ सरकार मुझे भरोसा है कि कुछ जरूर देगी थोड़ा सा तेल डिजल के दाम बढ़ने से थोड़ा सा लोगों के जेव से पैसा भी निकलेगा बाहर लेकिन ये देश भी तो अपना ही है ये तो हमारे भीतर प्राइड होना अचिक अपने देश के लाम कुछ दे रहें नहीं और फिर खुद ही डेड़ी आंख वाला काना खुद ही कहता है कि साइकल चला ये ये शरीर के लिए सब्सक्राइब को सके जैसे मैं सुबह पांच किलमेटर दोड़ लगाता हूं सैकिलिंग करता हूं तो जो आत्परोस के दो अपने ओफिस है ना लोग साइकल वाला ट्रेंड शुरू कर दे इसे हेल्दी भी रहेंगे अनुपम खेर अक्षे कुमार अमिता बच्चा नहीं अजय देवगन जो कहेगा कि केसर क्या किसकी गुटका के एड करता रहता है यह कभी हमारे जितने भी सेलिब्रेट ये किसानों की बात क्यों नहीं उठाते है कजब बेज़ती है आखिर ये भी कही न कहीं देखा जाए तो इनके पूर्वज भी किसान रहेंगे तो ये पीज़ा खाने वाले या थोड़ा सा हुशियार में स्टाइल मार लेते हैं बड़े बड़े सेलिब्रेटी ये क्यों नहीं समझते कि अंदुरूनी मामला है अरे ये थोड़ा बाती कर दे पहले तो ये ट्वीट करते थे अब ट्वीट इनके डिलेट हो जाते हैं तो शर्म सब अनपड़ा नहीं है मोदी जी की तरह समझते हैं हां बिल्कुल अमित भाई ने दिखाया था डिगरी ये देखिए हमारे मोदी जी पड़े लिखे हैं आप सामने प्रधान मंत्री जी की बीए की बीए की और में की दोनों डिग्रिया सारवजनिक करना चाहता कुछ भी है कुछ भी ये हैं मोदी जी की डिग्री ये तो दोती खोल रहा है कि किसना पढ़े हैं वैसे तो मैंने 17 साल की आवी में घर छोड़ दिया स्कूली सिक्षा के स्कूली सिक्षा गाउं में किया और जैसे मेडम बता रही थी ना कि अपनी सिक्षा के करना आदमी आगे नहीं बढ़ता है तो मेरी सिक्षा ही नहीं हुई है जुठ बोलो बार बार जुठ बोलो जो भी बोल सकते हैं सब जुठ बोलो जहां भी बोल सकते हैं जुठ बोलो जितनी बार बोल सकते हैं जुठ बोलो किसी भी विशे पर बोलो तो सिर्फ और सिर्फ जुठ बोलो एक ही काम जुठ बोलो जुठ बोलो जुठ बोलो बार बा सब्सक्राइब मजा आया और में यह जो मज़ा विये हिंदुस्तान कैर्भ यक्थि को देना चाहता बिल्कुल मैं आंदोलन जीवी हूँ लेकिन मैं जुठलेंदर जीवी नहीं हूँ चुनावी भाषण में प्रजान मंतरी ने बात कई उसको वो बार-बार दोरा रहे हैं कि 15 लाग रुपया अकाउंट में क्यों नहीं आ रहे हैं देखे यह जुमला किसी के अकाउंट में 15 लाग रुपया कभी नहीं जाता वो उनको भी मालूम है और आपको भी मालूम और देश्की जन्ता को भी मालूम है यह भाषण देने का एक तरीका है जुमला इनको शारम आनी चाहिए यह जो प्रधान मंत्री है इतिहास में पहला इसा प्रधान मंत्री है भाहिया जिसका बहुत जोरों शोरों से मजा कुड़ा है सुबे उठते ही इनके ऐसे जुमले वाले चलते है ना तो लहसी छूट जाती है और इनके जो चाटूकार इसी कटू नहीं करते है अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उसको जज करो या उसकी बुक फार दो मुझे नहीं पता बस क् को चाना चाहिए नरेदर मोदी जी कैसे परधान मंत्री है सर आपकी साफ से यह को पैसा करने इस सज्जन को क्या तकलीब है भई क्या तकलीब है इनको